साधू जी, अरे ओ साधू जी, जोर सें बोलो, साधू जी, भारात हिंदू राष्ट की, भारात हिंदू राष्ट की, तमे कैम छो, मजामा, आप लोग बहुत अच्छे हो, रंगीली नगरी, जहां के रंग मिजाजी लोग, एसी रंगीली नगरी के नाम से जाने जाना बाला सहर, राज कोट की इस पावन धरा को बारम बार प्रणाम करती हुए, एक तरफ दादा सौम नात, दूसरी तरफ भगवान गार का नात, बीच में हम सब बैठे हुए सनात, यह है, राज कोट की धरती, जो बड़ी दिबता से भरी पड़ी है, यहां के लोग बड़े रंगीन हैं, जीना जीना सीखना है, तो आओ कभी कुछ दिन गुजारो गुजरात के राज कोट में, जहां दो पहर दो बजे के बाद कुट्ता भी बाहर नहीं निकलता, धन्न है ये रंगीली नगरी, जहां प्रती दिन भारत का पहला ऐसा सार होगा, क्या दुकांदार, क्या मजदूर, क्या मालिक, क्या नेता, क्या अभिनेता, और क्या यहां के रहने बाले लोग दो बजे से पाँच बजे तक दबा कर सोते हैं इसके बाद उठते हैं धन्न है यह नगरी जहां सुबए के पाँच अख़बार साम के भीश वाह धन्न है यहां की अद्भुत्ता यह रंगीली मिजाज हमें तो सच बताएं राजकोट भागया है यह राजकोट बालों से दुनिया को सीखना चाहिए पूँछो क्या जीना लोग कमाते किसलिए वो ले इसलिए कमाते कि एक दिन ऐसा आएगा कि हम आराम से सौएंगे असलियत में और लोगों के ऐसे दिन कभी आते ही नहीं कि वो आराम से सौएं एक दिन बिल्कुली आराम हो जाए डारेक्ट राम नाम सत है लेकन धन्न है राजकोट के लोग जो प्रतीदन तीन घंटा चार घंटा आराम से सोते हैं ऐसे रंगीले सहर राजकोट में दोदिब सीय आयोजन में आज प्रथम दिवसका दिब दरबार है हम दिब दरबार की ओर बाला जी के चड़नों से प्रात्ना करके आंगे बढ़ेंगे इसके बाद कल हनमंत्र चर्चा पर हम लोग सब भाव रख करके और दोदिब सीय दरबार बिराम होगा दरबार एक ही दिन का है लेकिन आयोजन दोदिब सीय है हमने एक चीज लिखी कहो तो सुनाएं तुम्हें चप्पा चप्पा भर जाएगा स्री राम के जैकारों से पूरा गुजरा तब गूंज उठा है स्री राम के इन नारों से दन्य राजकोट और पहली बार राजकोट की इतिहास में ऐसा हुआ है कि सभी पंथ जितने भी सनातन धर्म के अलग-अलग-अलग-अलग-अलग संगते वो एक मंच पर आकर हिंदू सेर की भाती दहारे हैं धर्म बिरोदियों को हम कहेंगे ठटली के बरे हरो खून अपना गरम है क्योंकि हिंदू हमारा धर्म है लोग हमसे कहते के आप ऐसी बातें बोलते हो जिससे उपद्रो हो कि हम उपद्रों की बाते ही नहीं बोलते हम तो किबल हिंदूओं को जगाने की बातें बोलते हैं कि बाते हैं